हेलो दोस्तों, welcome to iQplusacademy. जैसा कि दोस्तों आपको पता है, BSSC CGL वाला फॉर्म भरा जा चुका है। एग्जाम का डेट अब कब आ जाए कोई किसी को पता नहीं, तो इसके लिए हम लोग सी जो Reasoning का अपना सीरीज चल रहा था उसको आगे बढ़ा रहे हैं। और ये सारे competative exam जितने भी होने वाले हैं सब में ये बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है दोस्तों। तो इसमें हम लोग आज की इस वीडियो में counting, counting ऑफ square को सीखेंगे दोस्तों। जीरो से एकदम बेसिक लेवल से पूरा हाई लेवल तक को सीखेंगे दोस्तों। और मैं प्रैक्टिस के बहुत सारे क्वेश्चन भी करवाने वाला हूं इस वीडियो में। और इसके अलावा अगर आपको इसके बहुत सारे क्वेश्चन के PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram channel iqplusacademy को ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। दोस्तों counting ऑफ square को सीखने के लिए हम लोग इसको दो टाइप में पहले कैटेगराइज करेंगे, उसके बाद सीखेंगे, क्योंकि किसी भी बड़े सब्जेक्ट को सीखने के लिए हमें उसको कुछ भाग में कैटेगराइज करके ही सीखना होता है। तो इसको भी हम लोग दो भाग में कैटेगराइज करेंगे, जिससे हमें समझने में भी बहुत आसानी होगी और क्वेश्चन को तो एकदम फटाफट लगाएंगे, देखते ही क्वेश्चन को आंसर कर देंगे दोस्तों। तो वही मैं आज इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम Type-1 को जान लेते हैं क्या होता है। Type-1 में हम लोगों ने रखा है एक सममित आकृति को। एक क्योंकि देखिए आकृति एक्चुअली मतलब हम लोग दो भाग में इसको बांट के रखें तो जब जहां तक हम लोग सिलेबस को देखते हैं तो सिलेबस में हमें दो टाइप के आकृति देखने को मिलता है दोस्तों, एक सममित आकृति, एक असममित आकृति। सममित आकृति मतलब सिमेट्रिक figure, जिसका मतलब होता है दोस्तों जिसमें रो और कॉलम दोनों समान हो, मतलब पंक्ति और स्तंभ दोनों इक्वल हो, है ना दोस्तों। देखते हैं उसके figure को थोड़ा सा। देखिए ये हो गया सममित आकृति दोस्तों Type-1 में। देखिए देखिए ये सममित आकृति हो गया, एक दो एक दो, देख रहे हो रो और कॉलम दोनों इक्वल है ना इसमें, टू इस टू टू का ये है ना। अब ये देखो थ्री इस टू थ्री का है, one two three one two three है ना। तो ये हो गया सममित आकृति, है ना। इसको बोलते हैं हम लोग सिमेट्रिक figure, सिमेट्रिक है ना, इसको सिमेट्रिक figure बोलते हैं, जिसको हम लोग सममित आकृति भी बोलते हैं हिंदी में, है ना। अब इसमें क्या होता है, रो is equal to column होता है दोस्तों, पंक्ति इज इक्वल टू स्तंभ होता है दोस्तों, है ना। मैं दोनों भाषा में कवर करने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए ये हो गया Type-1। अब इसमें हम लोग एक क्वेश्चन को लगाकर देखिए, देखिए ये आपका कॉन्सेप्ट है, मैं जो बता रहा हूं इसको ध्यान करिएगा। अब हम लोग इसको काउंट करें, इस figure को काउंट करेंगे तो देखिए ये 1 2 3 4, ये तो इजी है ना, आप देख के भी बता सकते हो, 1 2 3 4 और एक बड़ा वाला, तो टोटल इसमें 5 बन रहे हैं। इसमें देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9, फिर ये एक ऐसे बन रहा है 10, देखो एक ऐसे बन रहा है 10, फिर ये एक 11, फिर वैसा ही बनेगा यहाँ पे बारह, फिर एक तेरह, फिर एक चौदह, टोटल बना यहाँ पे चौदह बना। अब देखो ये तो हो गया कि हम लोग एक काउंट कर रहे हैं। अब यही काउंट करने का जो सिलसिला है ना वो कहाँ खत्म हो जाएगा। देखो अगर यही बहुत बड़ा क्वेश्चन हो गया, बहुत बड़ा बॉक्स हो गया, तो इसमें हम लोग काउंट करते रह जाएंगे, टाइम बहुत ज़्यादा टेकन हो जाएगा। और competative exam का क्या रोल है दोस्तों, जिसमें हम लोगों को काउंट करने में समय नहीं लगना चाहिए, क्योंकि वहाँ हमें सेकेंडों में क्वेश्चन को सॉल्व करने के आगे बढ़ने का जरूरत होता है ना, सेकेंडों में करके आगे बढ़ने का जरूरत होता है। तो वो हम लोग कैसे करेंगे, वही तो मैं इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ एक्चुअली। तो चलिए देखते हैं। देखिए बस आप figure को देखते जाइएगा। देखिए अब सिमेट्रिक है कि नहीं है, एक दो तीन चार। मैं एक्चुअली इस figure को हटा देता हूं क्योंकि थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है। देखो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, देख रहे हो फोर इज टू फोर का ये बॉक्स है, तो ये सिमेट्रिक है ना। अब इसको कैसे सॉल्व करें वो भी मैं बता रहा हूं। देखो आपने इसको करा पांच, अब देखो यहाँ पे एक चीज आप नोटिस कर पाओगे कि एक बॉक्स में क्या दिया हुआ है, प्लस ही तो है, एक बॉक्स में एक प्लस ही तो है, तो इसका मतलब एक बॉक्स में एक प्लस है, तो इसका मतलब वहां पे नंबर ऑफ square कितना हो जाएगा दोस्तों, फाइव हो जाएगा। समझ में आ रही है? एक बॉक्स है और यहाँ पे एक प्लस है, देखो एक बॉक्स है और एक प्लस बना दिया अंदर के साइड, तो यहाँ पे नंबर ऑफ square कितना हो गया, फाइव हो गया। इसको याद कर लोगे। देखो कॉन्सेप्ट जो होता है ना एक्चुअली उसमें थोड़ा चीज याद भी करना होता है, कुछ चीजें याद कर लोगे, कुछ चीजें समझ लोगे, बस आपका एकदम फ्लुएंट होते चला जाएगा, है ना। तो वही हमें करनी है, प्रैक्टिस करेंगे तो इस एकदम पूरा एकदम उड़ा देंगे सारे क्वेश्चन को, देखते रहिएगा बस। देखो यहाँ पे वन टू थ्री है। अब देखो इसमें क्या करना है, ये तो रहा तीन तक के जिसको हम लोग काउंट कर लिए, लेकिन इससे ज़्यादा हुआ, चार हुआ, पाँच हुआ, तो हम लोग क्या कर पाएंगे, तो उसमें हम लोग को काउंट करने में बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा। तो क्या करेंगे, देखो मैं बता रहा हूँ, एक दो तीन है ना, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, सीधा सीधा इसको square कर देंगे सबका। देखो एक का square, दो का square, तीन का square. अब सबको क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। अब देखो एक का square कितना होता है, एक होता है, फिर दो का square कितना होता है, चार होता है, फिर तीन का square कितना होता है, सॉरी नौ होता है। अब सबको ऐड कर देंगे, सबको ऐड कर देंगे तो कितना होगा दोस्तों, चार एक पांच, पांच और नौ कितना हुआ, पांच और नौ कितना हुआ, चौदह हुआ। और वही तो हम लोगों ने काउंट करके लाया था चौदह, देख रहे हो यहाँ पे, वही तो हम लोग काउंट करके लाए थे चौदह, और यहाँ पे चौदह आ गया। मतलब ये जो हम लोग का ये जो ट्रिक है वो काम कर रहा है ना। देखते हैं आगे वाले क्वेश्चन पे। देखिए यहाँ पे क्या है, सेम वही काम करना है यहाँ भी, एक का square, दो का square, तीन का square, चार का square. अब देखो दोस्तों हमें अब टोटल का square नहीं करना है, क्यों, देखो मैं बता रहा हूं, हम लोगों ने तीन तक तो ऑलरेडी square किया हुआ है ना, तो फिर इसमें हम लोग क्यों अपना टाइम वेस्ट करें, तीन तक क्यों टाइम वेस्ट करें। तीन तक किया हुआ है, कितना आया था तीन तक का, चौदह आया था, तीन तक का चौदह आया था, तो तीन तक का चौदह हो गया।
अब हमें एक और कर देना है बस। देखो अब नहीं तो आप टोटल को भी कर सकते हो, एक का square, दो का square, तीन का square, चार का square. अब टोटल करो, देखो एक का square कितना हुआ, एक, दो का square चार, तीन का square नौ, चार का square सोलह। अब टोटल को सम करो, टोटल को आप सम करो कितना आएगा, देखो थर्टी आ जाएगा। टोटल को सम करो थर्टी आ जाएगा। अब मैं क्या बोलना चाह रहा था, यहाँ पे हम लोगों ने टोटल को किया तो थर्टी आया। देखो अब टोटल को किया तो थर्टी आया, अब थर्टी में से जो पहले वाला हम लोग का थ्री तक था वो माइनस करो आप, थर्टी में से थ्री तक का कितना था, फोर्टीन था ना, फोर्टीन को आप माइनस करो कितना आ रहा है, सोलह आ रहा है। मतलब सोलह किसका है, चार का है, चार चौका सोलह है। देखो तो मतलब कि तीन तक का square किया हम लोगों ने तो चौदह था, चौथे को उसमें ऐड कर दिया, सोलह को ऐड किया तो थर्टी हो गया। मतलब क्या हुआ कि अगर चार पांच तक का भी दिया हुआ होगा ना तो चार तक का हमें पता है थर्टी, तो पांच वाले को क्या करेंगे, उसमें बस ऐड कर देंगे, पूरा फिर से कैलकुलेट नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, बस पांच वाले को ऐड कर देंगे। मतलब चार तक का दिया हुआ है थर्टी आ गया है, चार तक का अगर थर्टी आ गया है तो पांच वाले को ऐड कर देना है। पांच का square कितना होता है दोस्तों, पांच का square ट्वेंटी फाइव होता है, हमें पता है। और चार तक का कितना यहाँ पे है, नंबर ऑफ square कितना है, थर्टी है, जो हम लोगों ने फाइंड आउट किया हुआ है थर्टी है। चलो तो थर्टी को क्या करेंगे, पांच वाले से ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों, पांच का पांच, तीन दो पांच, पचपन। तो अगर फाइव इज टू फाइव का होता ना, फाइव इज टू फाइव का होता ना, फाइव इज टू फाइव का अगर बॉक्स होता ना, ये फाइव इज टू फाइव का ऐसे एक और बढ़ जाता यहाँ पे भी, तो क्या होता, रो और कॉलम में एक एक बढ़ जाता, तो, तो उसका जो नंबर ऑफ square आ जाता फिफ्टी फाइव आ जाता दोस्तों। समझ में आ गई, पांच तक फिफ्टी फाइव हो जाता तो हमें ये पता चल गया सिमेट्रिक में कि अगर आप पांच का भी बॉक्स दे फाइव इज टू फाइव का, तो यहाँ तक हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। अब पांच के अलावा यहाँ पे छः दे देता या सात दे देता तो नहीं काउंट कर लेते क्या, पांच तक का हमें पता चल गया। छः का कितना होता है, छह चार का छत्तीस होता है, सिक्स सिक्स दस थर्टी सिक्स होता है, तो थर्टी सिक्स को ऐड कर देंगे तो बस आ गया आपका ना छः का भी। अब इसको ऐड कर दोगे, पाँच तीन आठ एक नौ, छः पाँच ग्यारह, इक्यानवे हो गया। सिक्स टू सिक्स का भी देखो यहाँ पे आ गया, सिक्स टू सिक्स का अगर बॉक्स रहता तो उसका नाइन्टी वन आ गया, नंबर ऑफ square आ गया ना। वैसे ही सेवन का कर दोगे, उस इसमें उनचास को ऐड कर दोगे, सात सात से उनचास होता है ना, तो नाइन्टी वन में उनचास को ऐड करोगे तो जो आएगा वो तुम्हारा आपका सेवन इज टू सेवन का हो जाएगा। तो एकदम ईजी है दोस्तों, एकदम ईजी है। आगे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे ना, उसमें ये सब चीज़ें छोटी छोटी दिखेगी आपको, जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ इतने ब्रॉड लेवल पर है ना। अब ये मुझे लगता है समझ में आ गया होगा सिमेट्रिक। अब हम लोग बात कर लेते हैं Non-Symmetric वाले पोर्शन पे, है ना। तो चलिए दोस्तों उस पर भी बात कर लेते हैं। अब हम लोग Type-2 में देखेंगे Non-Symmetric को, है ना, Non-Symmetric को देखेंगे। Non-Symmetric figure मतलब असीमित आकृति, है ना। असीमित आकृति को देखेंगे दोस्तों। इसमें क्या होता है एक्चुअली, रो जो होता है वो कॉलम के बराबर नहीं होता है, कभी भी नहीं होता है, है ना। अब देखिए figure से समझ लेते हैं। देखिए कुछ figure ऐसा होगा, इस टाइप का होगा, है ना।
ये एक्चुअली मैंने सीमित बना दिया। अब देखो यहाँ पे क्या है, एक दो तीन, एक दो तीन चार। अब ये हो गया आपका Non-Symmetric Figure, है ना। अब इस टाइप के figure को कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे, हमें तो सिमेट्रिक वाला पता चल गया, अब Non-Symmetric वाला को कैसे करेंगे दोस्तों, तो देखते हैं कैसे करेंगे। देखिए इसमें सबसे बड़ा, सबसे मतलब इजी क्या है कि आप क्या करो, दोनों के एंड वाला जो पॉइंट है ना, नंबर है ना, उसको मल्टीप्लाई कर दो एक दूसरे से। देखो इसमें क्या है, चार है और इसमें क्या है, थ्री है, तो इस दोनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है, है ना। इस दोनों को क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है। फोर इज टू थ्री, देखो फोर इज टू थ्री कितना हुआ, four is to three, four is to three twelve हो गया। अब देखो ये जब तक हमें एक एक माइनस करते जाना है, थ्री है यहाँ पे फोर है तो फोर को माइनस करना है, देखो थ्री टू है ना। अब देखो इसमें सबसे छोटा डिजिट कौन सा है, दोनों में, दोनों में छोटा डिजिट थ्री है, तो थ्री को हम लोग माइनस करेंगे तो सबसे पहले देखो अंतिम हमारे पास अगर वन आ जाता है ना, वहीं पे रुक देना है। जैसे देखो थ्री को टू वन, ये माइनस हो गया ना, वन तक आ गया ना, लेकिन ये वन नहीं आया, फिर भी हम यहाँ पे रोक दे रहे हैं, ये कैलकुलेशन को वन पे रोक दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वन आ चुका है। समझ में आ रही है आपको? अब देखो अब इसको क्या करना है, हमें मल्टीप्लाई कर लेना है सबको। Three is to two six हुआ, two is to two, two is to one two हो गया, है ना। दो एकम दो, तीन दूने छः, चार तिरी के बारह। अब सबको ऐड कर लेना है, बारह छः अठारह दो बीस। तो यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ square हो जाएगा ना दोस्तों, वो हो जाएगा ट्वेंटी। देख रहे हो, नहीं समझ में आया? एक और मैं आपको बताता हूँ, उसमें आप अच्छा से समझ लोगे, है ना। देखो ये वाले एकदम समझ में आ जाएगा बहुत ही अच्छा से। इसमें एक्चुअली करना क्या है, देखो ये भी एक Non-Symmetric Figure है। क्यों? क्योंकि एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच, देख रहे हो थ्री इज टू फाइव का ये है ना, तो ये Non-Symmetric Figure हो गया, थ्री इज टू फाइव का है, Non-Symmetric Figure हो गया। इसको हम लोग कैसे यहाँ पे नंबर ऑफ square काउंट करेंगे, तो दोस्तों देखो सबसे पहले हमें इसका लास्ट डिजिट और इसका लास्ट डिजिट से क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, है ना। तो थ्री इज टू फाइव मल्टीप्लाई किया। अब इसमें से एक एक डिजिट को माइनस करते जाना है जब तक वन ना आ जाए, जब तक वन ना आ जाए तब तक हमें माइनस करते जाना है। वन आ गया वहीं पे रोक देना है ना। देखो थ्री के बाद टू वन, वन आ गया, रोक दिया। अब पाँच को माइनस करिए, चार तीन, अब वन तो पहले इसमें आ चुका है तो यहीं पे हम लोग रोक देंगे और यहाँ तक का क्या जो भी होगा उसको ऐड कर लेंगे, जो भी इसका रिजल्ट आएगा। तीन पाँच तिहाई पंद्रह, चार दुक्के आठ, तीन एकम तीन। अब सबका ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद जो आएगा ना वही आपका नंबर ऑफ square हो जाएगा दोस्तों। समझ में आ गई ना? बोलो समझ में आ गई ना? बहुत बढ़िया, लाइक कर देना दोस्तों अगर आपको समझ में आ रहा है वीडियो तो। देखो अब एट थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व और फिफ्टीन जो आएगा वो आपका सम हो जाएगा, है ना। चलिए ट्वेल्व और फिफ्टीन हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन हो जाएगा ना। चलिए तो नंबर ऑफ यहाँ पे square हो गया ट्वेंटी सेवन हो गया क्लियर। एक और छोटा सा देख लेते हैं, थोड़ा सा बड़ा करके, है ना। देखो यहाँ पे थ्री इस टू फाइव था, अगर मैं आपसे बात करूं फोर इस टू नाइन का, फोर इस टू नाइन का अगर आपको एक figure दिया हुआ है तो उसको आप कैसे सॉल्व करोगे। तो यहाँ सीधा दिख रहा है फोर इस टू नाइन, सबसे पहले आप काउंट करोगे फोर इस टू नाइन है तो यहाँ सीधा क्या करोगे, फोर से माइनस वन करते जाओगे। देखो फोर इस टू नाइन का है ना figure, तो क्या करना है, फोर थ्री टू वन आ गया, यहाँ पे रोक देना है। अब यहाँ नाइन था ना, अब नाइन को क्या करना है, एट, नाइन को एट किया मैंने, सेवन सिक्स, लेकिन यहाँ पे वन आ चुका था तो यहीं पे हमने रोक दिया। अब यहाँ से जो भी आएगा उसको ऐड करके रिजल्ट मंगा लेंगे। नौ चौके छत्तीस, आठ तरीके चौबीस, सात दू के चौदह, सॉरी सात दू के चौदह, छः एकम छः। अब देखो सबको ऐड करोगे जो आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा, है ना। चलिए तो चार चार आठ, छः चार दस, छः चार दस, दस के जीरो हाथ में लगा दो, तीन दो पाँच एक छः, छः दो आठ, यहाँ पे नंबर ऑफ square आ जाएगा एट्टी, है ना। देखिए फोर इस टू नाइन का अगर figure रहता है तो वहाँ पे नंबर ऑफ square आ जाएगा एट्टी। मतलब ऐसे आप नाइन इस टू ट्वेल्व का भी कर सकते हो, है ना। वैसे ही एक डिजिट को माइनस करते जाओ, वन आएगा वहां पे रोक देना है और वहां से आपको सबका सम कर लेना है, ऐड कर देना है और वही आपका नंबर ऑफ square आ जाएगा। मुझे लगता है कि ये बड़ा से बड़ा क्वेश्चन भी इसका सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स वाले पे जो आपका लेवल अप करता है, देखते हैं वैसे क्वेश्चन को। अब देखिए दोस्तों कुछ हम लोग प्रैक्टिस के क्वेश्चन भी देख लेते हैं जिससे हम लोग का लगे कि हाँ कुछ हम लोगों ने सीखा है। देखते हैं ये जो पहला figure है इसको आप लोग देखिए, एक बार आप ट्राई करिए। देखिए इसको आप देखेंगे अच्छे से figure को तो इसमें क्या दिखेगा आपको, एक सिमेट्रिक figure दिखेगा। देखो एक दो तीन, एक दो तीन, और बाकी ये जो चार है अलग अलग, ये तो अलग है ना, इससे तो कोई बड़ा कोई कुछ बन नहीं रहा है, ये तो सिंगल सिंगल बॉक्स दिख रहा है ना। इससे अगर कुछ ज्वाइंट भी करते हैं तो कोई दूसरा बॉक्स नहीं बन रहा है ना, square तो नहीं बन रहा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, ये जो सिमेट्रिक figure दिख रहा है ना, एक दो तीन, इसको हम लोग काउंट कर लेंगे। तो तीन का सिमेट्रिक figure का काउंट हम लोगों ने किया था कॉन्सेप्ट वाले टाइम में, है ना। तो तीन का कितना था दोस्तों, एक का square, दो का square, तीन का square, कितना था, एक, दो का चार, तीन का नौ, कितना हुआ, चौदह था ना। तो ये टोटल होगा चौदह, ये अंदर वाला भाग जो है वो हो गया चौदह, दिख रहे हो। अब इसके बाद देखो हमें ये भी नहीं छोड़ना है, चौदह के बाद इसको पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, तो यहाँ पे जो टोटल नंबर ऑफ square हो जाएंगे ना दोस्तों, वो हो जाएंगे एटीन। कितने हो जाएंगे दोस्तों, एटीन हो जाएंगे, है ना। चलो इस figure को हम लोग देखते हैं, इस figure को हम लोग देखते हैं। देखो यहाँ पे क्या है एक्चुअली, इसको समझने की कोशिश करो, एक बार देखने की कोशिश करो। देखो एक समय, ये भी तो एक सिमेट्रिक figure ही है, एक बॉक्स है बड़ा वाला, एक दो तीन, टोटल देखो तीन हो गया। अब बॉक्स के अंदर एक और बॉक्स है, वो भी देखो सिमेट्रिक ही है, इसका देखो एक दो तीन, है ना, ये भी तो सिमेट्रिक ही है अंदर वाला। तो एक देखो एक बड़ा वाला बॉक्स रखा है, उसके अंदर एक छोटा वाला बॉक्स रखा है, यही तो किया है ना, थ्री टू थ्री का है तो दोनों एक दो तीन, ये भी अंदर का भी तीन है। तो हमें पता है जब बाहर वाले थ्री टू थ्री का कितना था नंबर पे square, फोर्टीन था ना, एक का फोर्टीन था, तो अंदर वाले का भी कितना आ जाएगा फोर्टीन, ये भी ऐड कर देंगे ना इसमें, तो फोर्टीन और फोर्टीन कितना हो गया, ट्वेंटी एट हो गया। इजी है ना। देखो हमें अगर एक पता है ना थ्री टू थ्री का फोर्टीन होता है, तो उसमें कितना भी दे दे square, क्या करेंगे हम, सीधा उसको ऐड कर देंगे, उसको ऐड कर देंगे। एक बॉक्स बाहर का, एक बॉक्स अंदर का, एटीन हो गया, ट्वेंटी एट हो गया। अब इसको काउंट भी तुम कर सकते हो इजीली, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गया आपका एक, मतलब ये बाहर वाले से चौदह आया था। अब उसके बाद देखो छोटे वाला काउंट करो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब देखो ये टोटल हम लोगों ने काउंट तो कर लिया यहाँ पे, उसके बाद एक ऐसे भी तो करेंगे, दस ग्यारह, है ना, फिर ऐसे बारह तेरह, मतलब ऐसे कर करके हम काउंट करेंगे तो ट्वेंटी एट आएगा, लेकिन आंसर ट्वेंटी एट नहीं होगा दोस्तों। अब सोचो यहाँ पे क्यों नहीं होगा ट्वेंटी एट, क्योंकि इसमें जो एक मिडिल ऑफ द ये एक बॉक्स आ रहा है, ये तो दोनों में सेंटर है ना, दोनों में तो कॉमन है ना। मैंने बाहर वाले बॉक्स में भी इसको काउंट किया, अंदर वाले बॉक्स में भी इसको काउंट किया, दोनों में मिलाकर तो ट्वेंटी एट आया था ना, तो इसमें इस बॉक्स को हमें एक तो माइनस करना पड़ेगा ना, तो ट्वेंटी एट टोटल आया था, उसमें एक हमने माइनस कर दिया, कितना हुआ टोटल ट्वेंटी सेवन। तो इसका राइट आंसर ट्वेंटी सेवन हो जाएगा दोस्तों। मुझे लगता है आपको ये समझ में आ गया होगा। एक और देख लेते हैं एकदम क्लियर करने के लिए। चलिए देखिए यहाँ पे क्या है, मैंने आपको थ्योरी वाले क्लास में बताया था कि एक बॉक्स के अंदर अगर प्लस बना हो तो यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल कितने होते हैं, फाइव होता है।
कितना होता है दोस्तों? फाइव। इसको आप ध्यान में रखो और उसके बाद इसको करने की कोशिश करो। देखो यहाँ पे figure देखो, एकदम थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट माइंड करके देखो क्या है यहाँ पे, एक बॉक्स, उसके बाहर एक बॉक्स, उसके बाहर एक बॉक्स, उसके बाहर एक बॉक्स, लेकिन सब पे देखो ये प्लस है ना, सब पे तो प्लस है ना। देखो ये एक प्लस हो गया, चलो ये एक प्लस हो गया, ये एक प्लस हो गया, इस पे क्या किया है, इसको बस बढ़ा के और इसके पास एक और प्लस कर दिया है, यही किया है ना, फिर एक और प्लस कर दिया है, यही किया है ना। तो हमें इसमें क्या करना है पता है, नंबर ऑफ बॉक्स बस काउंट कर लेना है। यहाँ पे वन बॉक्स से कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है, जैसा कि हमें थ्योरी वाले से पता है, वन बॉक्स से कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ बॉक्स हमें काउंट कर लेना है बस, और कुछ नहीं करना है दोस्तों। नंबर ऑफ बॉक्स कितने हैं, एक दो तीन चार, नंबर ऑफ बॉक्स कितने हैं, चार है, और एक बॉक्स से कितना होता है, पांच, तो चार इंटू फाइव कर देंगे, फोर इंटू फाइव कर देंगे, कितना हो जाएगा आंसर इसका, देखो ट्वेंटी हुआ। समझ में आया आपको? कितना भी बॉक्स देखो अंदर आपका आठ बॉक्स भी घुसा देना, आठ बॉक्स भी अंदर अगर डाल देना तो आपको क्या करना है, बॉक्स को काउंट करना है, और एक बॉक्स अगर प्लस वाला है तो कितना होगा, फाइव, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, number of box multiplied by five, बस number of box multiplied by five, number of box multiplied by five, यही आपका फार्मूला यहाँ पे काम करेगा दोस्तों, ऐसे वाले figure में, है ना, चाहे जितना भी कॉम्प्लेक्स हो ऐसा वाला। आगे भी देखेंगे, थोड़ा और लेवल को बढ़ाकर देखेंगे, है ना, तो थोड़ा और समझ लेंगे दोस्तों। चलिए मुझे लगता है इस figure को एक बार और देख लेना चाहिए, क्योंकि देखिए जिन दोस्तों को ये figure जो मैंने पहले बताया था तो वो अगर समझ में आ गया होगा तो इसको स्किप कर दें, और जिनको नहीं आया होगा उसको एक बार और अच्छे से देख लेंगे, थोड़ा रिवाइज भी हो जाएगा, है ना। तो देख लेते हैं दोस्तों। देखिए सबसे पहले बात कि जो figure है, आप अंदर वाले बॉक्स को भूल जाओ, अंदर वाले बॉक्स को भूलते हो तो बाहर क्या है, बाहर में थ्री टू थ्री का ये तो है, देखो एक दो तीन है तो दो तीन, देख रहे हो बाहर वाला तीन ही तो है, एक दो तीन। तो हम लोगों ने इसको पढ़ा हुआ था सिमेट्रिक figure में, Type-1 में देखा हुआ था, थ्री टू थ्री का क्या होगा, नंबर ऑफ बॉक्स इसमें कितने हो जाएंगे दोस्तों, आप हमें बताएंगे जरूर। देखिए वन का square, टू का square, थ्री का square, कितना हुआ टोटल, थ्री थ्री था नाइन फोर वन। अब इसको ऐड कर लेंगे, कितना आया, फोर्टीन आया। तो एक सिमेट्रिक figure से थ्री टू थ्री के फोर्टीन आया, तो उसके अंदर एक और सिमेट्रिक figure है, देख रहे हो, एक दो तीन, है ना, उसके अंदर एक और है। तो क्या करना है हमें, हमारे पास कॉन्सेप्ट है कि एक का अगर फोर्टीन है तो दूसरे का क्या हो गया, इसका भी तो फोर्टीन होगा, इसका भी तो फोर्टीन हो जाएगा ना, तो इसको भी हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। तो फोर्टीन एक का हुआ, और दूसरे का भी 14 हो गया, दोनों का ऐड करेंगे कितना होगा, 28 आया। लेकिन आंसर हमारा 28 नहीं होगा दोस्तों, क्यों? क्योंकि इसमें देखिए एक जो ये ला मिडिल वाला बॉक्स है ये सब में कॉमन है ना, ये बाहर वाले में भी हम लोगों ने काउंट किया था और अंदर वाले में भी ये काउंट हुआ था, तो ये दोनों में कॉमन है, तो इसको तो माइनस करना पड़ेगा ना एक जगह से, क्योंकि ये दोनों में काउंट हो चुका है। तो एक बॉक्स को हम लोग दो बार काउंट तो नहीं कर सकते ना, ऐसा तो हमारे पास रूल नहीं है, तो इसको माइनस कर देंगे एक को, तो कितना हो जाएगा दोस्तों आंसर इसका 27 हो जाएगा। यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल कितना हो जाएगा दोस्तों, सॉरी नंबर ऑफ square कितना हो जाएगा दोस्तों, 27 हो जाएगा। समझ में आ गया? चलिए आगे हम लोग बढ़ लेते हैं। देखिए एक और छोटा सा कॉन्सेप्ट है, मैं आपको समझा देता हूं और उसके बाद उसके टाइप के क्वेश्चन को हम लोग लगाएंगे जो कि एकदम लेवल तक का होगा, जीरो से हाई। देखो मैंने आपको बताया था प्लस का, एक बॉक्स में अगर प्लस का चिन्ह बन गया है तो यहाँ पे नंबर ऑफ square कितने हो जाएंगे दोस्तों, 5 हो जाएंगे, है ना। अब इसके अलावा देखिए इसी को अगर ऐसे कुछ डिजाइन कर दे तो प्लस वाले से 5 था और एक और बॉक्स बढ़ गया, देखो ऐसे ऐसे बढ़ गया, ये भी तो एक बॉक्स बन रहा है ना, square बन रहा है ना। देखो आप थोड़ा सा इसको टर्न करके देखो तो ये भी तो एक square बन रहा है, तो यहाँ पे एक और बढ़ जाएगा, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा दोस्तों, ये 6 हो जाएगा टोटल। तो देखो एक तो ये आपको figure ऐसे मिलेगा, प्लस बना हुआ मिलेगा, या तो एक ऐसा figure मिलेगा, है ना। तो इसमें आपका 5 हो गया और इसमें हो गया 6, ये दोनों ध्यान रखिएगा। अब मैं इसके क्वेश्चन को करवाऊंगा, इसमें आपको इसका जरूरत पड़ेगा, है ना, तो इसको ध्यान रखिएगा, जिससे आपको क्वेश्चन बनाने में एकदम आसानी होगा और कम समय में अच्छे क्वेश्चन बना पाइएगा, ये सब ध्यान रखिएगा। तो थ्री इस टू थ्री का फोर्टीन होता है, अगर वही 4 का बात करूं, फोर इस टू फोर का, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, जैसा हम लोगों ने बनाया था फोर इस टू फोर में 30 हो जाएगा, है ना। तो ध्यान रखिएगा, ये सब आपको आगे काम आने वाला है। चलिए देखते हैं। अब देखिए दोस्तों ये वाला क्वेश्चन है, इसको देखते हैं। देखिए इसमें क्या है एक्चुअली, सबसे पहले तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, देखिए एक सिमेट्रिक figure है, 1 2 3 4, 1 2 3 4, फोर इस टू फोर का सिमेट्रिक figure है, है ना। तो फोर इस टू फोर का कितना आंसर होता है दोस्तों, आपको पता होगा, फोर इस टू फोर में कितना होता है दोस्तों नंबर ऑफ square, हम लोगों ने काउंट किया था, फोर इस टू फोर में 30 होता है ना। इसको square करिए, 2 का square, 3 का square, 4 का square, 3 तक के square को हम लोगों ने देखा था 14 होता है, है ना। और फिर इसमें चार चौके सोलह को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, 30 हो गया ना। तो नंबर ऑफ square जो रहा यहाँ पे 30 रहा बस सिमेट्रिक का। लेकिन उसके अलावा देखिए क्या दिया हुआ है, एक ऐसे square दिया हुआ है और इसमें भी देखिए ऐसे प्लस करके हुआ है ना। तो मैंने आपको बताया था कि कोई भी प्लस हो, एक प्लस वाले बॉक्स में नंबर ऑफ square कितना होता है, 5 होता है, है ना, 5 होता है ना। तो देखिए यहाँ पे ऐसे square कितने हैं, एक है, फिर एक 2 है, फिर एक तीन है, तो तीन square है प्लस वाले, देख रहे हो तीन square है ना प्लस वाले, तो इस तीनों का क्या करना है, फिर इस तीनों को भी तो ऐड करना है। तो पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, तीन है पाँच के, तो पाँच तेरी पंद्रह हो गया ये। अब यहाँ पे टोटल फोर इस टू फोर का कितना बन रहा था, थर्टी बन रहा था, और यहाँ पे ये पंद्रह हो रहे हैं, तो थर्टी प्लस पंद्रह कितना हो जाएगा दोस्तों, थर्टी तो बन रहे इसके पूरे फोर इस टू फोर का, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ थर्टी और प्लस इसका पाँच दूनी दस या पंद्रह, तो टोटल कितने होगा दोस्तों हमारे पास नंबर पे square, थर्टी प्लस फिफ्टीन हो गया आपका फोर्टी फाइव, है ना। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बी हो जाएगा, फोर्टी फाइव, है ना। समझ में आ गया। चलो ये वाला थोड़ा टाइप देख लेते हैं, है ना। देखो इसमें क्या है, ये भी देखो एक सिमेट्रिक figure ही है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, तो फोर इस टू फोर का कितना हो जाएगा दोस्तों, नंबर ऑफ square कितना हो जाएगा बताओ मेरे को। फोर इस टू फोर का हो जाएगा आपका थर्टी, फोर इस टू फोर में थर्टी हो गया। और इसके बाद देखो एक चीज देखो, इसके बाद ये एक बॉक्स दिख रहा है, एक्स्ट्रा दिख रहा है ना, एक बॉक्स, एक ही तो है, ये एक एक्स्ट्रा बॉक्स दिख रहा है, तो थर्टी ये हो गया और प्लस ये एक बॉक्स कितना हो गया total, plus one, thirty one हो गया। तो यहाँ पे आंसर बी हो जाएगा, ऑप्शन बी, है ना, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। थर्टी वन हो रहा है ना। चलो इस figure को थोड़ा देख लेते हैं। देखो इसको मैंने समझाने के लिए दिया हुआ है, इसमें थोड़ा सा और मैं ऐड करने वाला हूँ, है ना, क्योंकि मैंने बताया था आपको कि कोई भी आपका एक figure हो, square दिया हो और उसमें आपको एक ऐसे ट्रायंगल मतलब एक ऐसा बॉक्स बना दे, तो यहाँ पे नंबर ऑफ square कितना हो जाएंगे, सिक्स हो जाएंगे, क्योंकि प्लस से बन रहे हैं आपके फाइव और प्लस उसमें एक और ऐसे बॉक्स बना दिया तो ये सिक्स हो गया। यहाँ पे बन रहे सिक्स, तो ये वाला figure टोटल कितना बना रहा है, सिक्स बना रहा है। अब उसके बाद देखो काउंट करो अच्छे से देख के, देखो मैंने क्या करा इसमें, एक और इसमें ऐसे बॉक्स ऐड कर दिया और इस बॉक्स में एक और मैंने ऐसे ऐड कर दिया, मतलब सेम टाइप के figure को इसके अंदर एक और डाल दिया। देखो ये बाहर वाला figure है, एक नंबर figure है और इसके अंदर एक ऐसे दिया हुआ है, ठीक वैसे ही एक और बॉक्स यहाँ पे दिया हुआ है, एक और बॉक्स है, देख रहे हो, और बॉक्स के अंदर ऐसे दिया हुआ है, एक थोड़ा सा टेढ़ा हुआ एक बॉक्स बनाया गया है, square बनाया गया है। तो मतलब दो टोटल ऐसे बॉक्स बन रहे हैं, ऐसे वाले टोटल दो बन रहे हैं ना, टोटल दो ऐसे बॉक्स बन रहे हैं, तो एक का छः है तो दूसरे का भी तो छः होगा, छः प्लस छः बारह हो गया। और इसके अंदर मैं एक और काम कर रहा हूँ, देखो अभी तक छः और छः बारह था, एक और मैंने इसमें डाल दिया, क्या डाला मैंने एक इसके अंदर, एक इसके अंदर देखो एक square है और square प्लस वाला है, देखो ध्यान रखो square कौन सा है, प्लस वाला है। अंदर वाला देखो भाग को प्लस है, तो इससे कितने बनेंगे, फाइव बनेंगे, इससे फाइव बनेंगे ना, तो एक बड़े वाले से छः हो गया और एक इस, इस वाले बॉक्स से छः हो गया, है ना, एक इस वाले बॉक्स से छः हो गया, इस एक, एक इस वाले बॉक्स से छः हो गया और अंदर एक square दिया हुआ है, देख रहे हो अंदर एक square दिया हुआ है, तो छः प्लस छः बारह और पाँच कितने हो जाएंगे, सत्रह हो जाएंगे। अगर इसके अंदर एक और ऐसे बना देता तो, ऐसे कर देता तो, तो जो मैंने यहाँ पाँच कहा उसको भी मैं छः कर देता, तो छः प्लस छः और प्लस छः हो जाता अठारह, तो आपका आंसर हो जाता अठारह, जो कि ऑप्शन में कहीं नहीं दिया हुआ है, तो ये हो जाता आपका ऑप्शन ई, है ना। लेकिन यहाँ पे प्लस होता तो यही हो जाता आपका आंसर सी, सत्रह हो जाता। समझ में आ गया आपको? चलो आगे देख लेते हैं और थोड़ा सा लेवल अप करते हैं हम लोग। चलिए पूरा एकदम उड़ा देंगे क्वेश्चन। अब देखिए दोस्तों, अब इस figure को थोड़ा सा आप पॉज करो वीडियो को और इसको करने की कोशिश करो खुद से, फिर देखो आप कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो। अगर आपने शुरू से अच्छे से देखा ना वीडियो तो आप इसको इजीली कर पाओगे। देखो इसमें एक्चुअली है क्या, एक बॉक्स है और उसमें एक प्लस ही तो बना हुआ है, प्लस ही तो बना हुआ है। देखो अच्छे से figure को, ऐसे एक प्लस ही तो बना हुआ है और इसके बाद इसमें बस बॉक्स किया हुआ है, देख रहे हो प्लस ही तो बना हुआ है ऐसे, और एक बॉक्स कर दिया है। और बॉक्स में एक में प्लस है, एक में ऐसे वाला है, जो मैंने आपको बताया था। प्लस में कितना होता है दोस्तों, अगर किसी बॉक्स में प्लस बन गया तो वहां पे नंबर ऑफ square कितने होते हैं, फाइव होते हैं, हमें पता है। अगर इसी को प्लस वाले को थोड़ा सा ऐसे मॉडिफाई कर दे तो, ऐसे इसमें लगा दे तो कितने हो जाते हैं इसमें, इसमें सिक्स बन जाते हैं, हमें पता है। इसके फाइव होते हैं और इसमें सिक्स बनते हैं, हमें पता है। अब यही कॉन्सेप्ट आपको यहाँ अप्लाई करना है। बड़े से बड़ा क्वेश्चन ऐसे ही तो बनता है, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को बड़े बड़े क्वेश्चन में अप्लाई किया जाता है, उससे बनता है, है ना। तो देखते हैं, चलिए देखो सबसे पहले बात हम लोगों ने प्लस को कर लिया, प्लस से कितना आया फाइव, काउंट करो, प्लस वाले से कितना आया टोटल फाइव आया। इसको पहले मैं मिटा दूं, चलिए प्लस वाले से फाइव आप पता है ऐसे क्वेश्चन को हम लोग एकदम हवा में उड़ाएंगे, देखना। प्लस वाले से फाइव आ गया, प्लस वाला अपना कंप्लीट हो गया। अब उसके बाद देखो, अब बॉक्स को काउंट करो, एक यहाँ पे ऐसे प्लस वाला बॉक्स है फाइव, दो है देखो एक दो, तो पाँच दो के दस, चलो ऐसे वाले से दो बन गया तो फाइव इस टू टू हो गया, मैंने इसे इसी पर रख दिया, फाइव इस टू टू हो गया। अब देखो ऐसे वाला भी तो दो है, एक और एक दो है ना, तो यहाँ से भी तो छः और छः बारह बन गया, यहाँ से भी हो गया, ये दस हो गया, ये बारह हो गया। अब टोटल हमारे पास एक प्लस वाले से आया, बड़ा वाला फाइव, ये छोटा वाला दो, दस बना, ये छोटा वाला दो, दस, बारह बना। तो दस, बारह, बाईस, बाईस और पाँच कितना होता है, सत्ताईस हो गया। तो अभी तक हमारा जो आया सत्ताईस आया। लेकिन इसके बाद एक और चीज देखो, देखो ये प्लस वाले के ऊपर भी तो एक बॉक्स है, इंडिविजुअल बॉक्स है ना, बस बॉक्स ही है और कुछ नहीं, इसमें कोई टच नहीं है। देखो अच्छे से, बस बॉक्स ही तो है ऐसे, जैसे ये प्लस वाला है इसके बाहर भी तो ऐसे एक बॉक्स है ना ऐसे, तो बाहर वाले बॉक्स को भी तो हम काउंट करेंगे, इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है। तो ये चार टोटल बॉक्स हो गए, तो इस चार को भी इसमें हम लोग ऐड कर देंगे। सत्ताईस प्लस चार कितना हो जाता है दोस्तों, सत्ताईस प्लस चार कितना हो जाता है, थर्टी वन हो जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी वन, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर दोस्तों। समझ में आ गई। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट थोड़ा सा अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं, एक और क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही शानदार होगा दोस्तों क्वेश्चन। चलिए अब देखिए एग्जाम में हमको ऐसा एक figure मिल जाए तो इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। एक अप्रोच होना चाहिए पता है सॉल्व करने का, कि जो कम टाइम में फट से कर दे। तो मैं देखो इसको आप देख पाओगे बताने के बाद, एक बार खुद से ट्राई करना। मुझे लगता है कि अभी वीडियो पॉज करो और एक बार ट्राई करो, क्योंकि सारे कॉन्सेप्ट मैंने बता रखे हैं, ये वाला भी और ये वाला भी, ये प्लस वाला है और प्लस में एक बॉक्स वाला। तो आपको पता है प्लस वाले से फाइव बनता है ना, प्लस वाले से फाइव बनता है और ये प्लस में एक बॉक्स ऐड हो गया तो इससे सिक्स बनता है, आपको पता है। अब यही कॉन्सेप्ट को आपको टोटल अप्लाई कर देना है। तो उसके पहले भी आपको एक चीज़ करना होगा क्या, कि सबसे पहले आप इस सारे बॉक्सेस को काउंट करो, देखो कि ये सिमेट्रिक है कि Non-Symmetric है। सबसे पहले ये देखो, उसके बाद आप बॉक्सेस को काउंट करना है ना। तो सबसे पहले हम लोग ये देख लेते हैं। देखो सबसे पहले एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो फाइव इस टू फाइव का ये बॉक्स है ना, फाइव इस टू फाइव का है ना, तो ये सिमेट्रिक है, आपको पता हो गया कि सिमेट्रिक है। तो फाइव इस टू फाइव का मैंने बताया था, नहीं तो आप काउंट ही कर लो, फाइव इस टू फाइव का कितना होगा। आपको फोर का पता है ना, फोर इस टू फोर का पता है ना कितना होता है, थर्टी होता है। तो थर्टी में फाइव का क्या करोगे, ऐड कर लोगे, फाइव फाइव जा कितना होता है, फाइव फाइव जा कितना होता है, ट्वेंटी फाइव, ऐड कर लो, आप ऐड कर लो तो आपका फाइव फाइव का आ जाएगा। तो थर्टी और ट्वेंटी फाइव कितना हो गया, फिफ्टी फाइव हो गया। तो फाइव इस टू फाइव का अगर कोई बॉक्स हो तो उसमें नंबर ऑफ square कितने आ जाएंगे, फिफ्टी फाइव आ जाएंगे। तो आपको पता चल गया कि टोटल नंबर ऑफ square कितना होगा, फिफ्टी फाइव हो गए। लेकिन इसके अलावा ये जो बॉक्सेस है उसको भी तो हमें ध्यान करनी है, क्योंकि हम लोगों ने ये बाहर वाला जो बॉक्स है वो तो काउंट कर लिया, लेकिन अंदर वाले का क्या, अंदर वाले भी तो हमें काउंट करना है ना। तो अंदर वाले पे आते हैं हम लोग सीधा। देखो अब अंदर वाले का क्या है, देखो ये हम लोगों ने बाहर वाला काउंट कर लिया फाइव टू फाइव में, लेकिन अंदर वाला क्या बच रहा है, एक दो तीन चार और एक ये पाँच। मतलब कि जिससे हम लोग का पहले छः बनता था ना, उससे पाँच होगा। क्यों? क्योंकि उसमें एक बाहर वाला था पहले ना, ऐसे था ना, लेकिन उसमें से आपका ऐसे वाला हो गया, ये बाहर वाला आपका ये क्या हो गया, पहले ही काउंट हो चुका है, तो इसको हम लोग माइनस कर देंगे। देखो ये तो पहले ही काउंट हो चुका है ना, तो इसको माइनस कर देंगे, तो ये बच गया ना, कितना हुआ इसमें, तो इसमें फाइव हो गए। और जो पहले फाइव हुआ करते थे, ऐसे पहले फाइव हुआ करते थे, तो वो कितने बन जाएंगे आपके, फोर बन जाएंगे, है ना। जो पहले फाइव हुआ करते थे तो एक दो तीन चार, देखो एक दो तीन चार, और ये बाहर वाला जो हम लोग अब काउंट नहीं करेंगे क्योंकि हम लोगों ने फाइव इज टू फाइव में काउंट कर चुका है, है ना, फिफ्टी फाइव। तो अब देख लेंगे जो फाइव था उसको फोर कर देंगे, जो सिक्स आ रहा था उसको फाइव कर देंगे बस। तो यहाँ कितना है फिफ्टी फाइव और प्लस देखो ऐसे वाले पहले काउंट कर लो जितने भी हैं, ये आपका सिक्स बन रहा था तो फाइव देगा, तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच हो गए। तो आपके फाइव में फाइव से मल्टीप्लाई करोगे क्योंकि पाँच बन रहे हैं यहाँ पे टोटल, तो पाँच में पाँच है नंबर, तो पाँच में पाँच से नंबर ऑफ जो बन रहे हैं बॉक्स वो काउंट कर लोगे, तो पाँच में पाँच से करोगे तो ट्वेंटी फाइव हो गया, पहले से आपका फिफ्टी फाइव था ऐड कर लिया। इसके अलावा देखो अब ये तो हो गए फिफ्टी फाइव, एक दो तीन चार पाँच, पाँच बॉक्सेस के, लेकिन इसके अलावा ये प्लस वाला है इसको भी हम लोग देखेंगे, तो इसके टोटल कितने बनते हैं प्लस के फाइव बनते हैं। लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने चूंकि पहले से बड़ा वाला जो बॉक्स है बाहर वाला उसको काउंट कर लिया है, तो इसको फोर काउंट करेंगे, है ना, फोर काउंट करेंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं कितने बन रहे, चार, चार दो के आठ, चार तीन बारह, चार चौका सोलह, चार चौका सोलह हो गया ना। चलिए तो ये भी सोलह इसमें ऐड कर लेंगे। अब देखो फिफ्टी फाइव, ट्वेंटी फाइव और सोलह सबको ऐड करेंगे, सबको ऐड करेंगे तो कितना आएगा आंसर दोस्तों, देखिए पाँच पच्चे दस और छः सोलह, सोलह हो गया, पाँच दो सात एक आठ और एक नौ, तो यहाँ पे जो आपका आ जाएगा नंबर ऑफ square कितना हो जाएगा दोस्तों 96। ऑप्शन में देखिए 96 ऑप्शन डी में है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। समझ में आ गया ना, ऐसे ही क्वेश्चन हमें उड़ाना। अब देखो इसको हम लोग विद इन सेकेंड कैसे कर सकते थे, विद इन सेकेंड कैसे कर सकते थे, मैंने तो आपको बताया तो तोड़ तोड़ के, लेकिन विद इन सेकेंड कैसे कर सकते थे, तो हमें सबसे पहले पता है एक दो तीन चार पाँच, सबसे पहले सिमेट्रिक देख लेंगे। और हमें कॉन्सेप्ट वाला पोर्शन याद है कि five is to five fifty five होता है, five is to five fifty five होता है। अगर नहीं भी याद है तो फोर तक का तो याद होना चाहिए ना दोस्तों, फोर तक का याद करो आप, फोर इज टू फोर का कितना होता है थर्टी होता है, उसमें twenty five minus sorry plus कर दो तो फिफ्टी फाइव हो गया, प्लस माइनस तो आती ही होगी यार, सबको आती है ऑफकोर्स, तो उसमें फिफ्टी फाइव हो गया ट्वेंटी फाइव ऐड करने से। अब फिफ्टी फाइव में से क्या करना है, अब देखो यहाँ पे पहले से दिया हुआ था, आपको नहीं पता चल रहा है कि इसमें हम क्या करें, तो आप ऐसे ही काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच, टोटल बन रहे हैं छः, छः पच्चे तीस, और तीस में से ऑलरेडी हम लोगों ने ये बॉक्स काउंट किया हुआ था, तो कितना है एक दो तीन चार पाँच, तीस में से पाँच आप माइनस करोगे ट्वेंटी फाइव हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, ऐड किया, चलो एक दो तीन चार, चार पाँच चौका बीस, और इसमें से चार माइनस करोगे सोलह हो गया।
ऐड कर दोगे, प्लस माइनस का तो खेल है, हो गया बात खत्म। सीधा कर सकते थे, फाइव इज टू फाइव का रेशियो फिफ्टी फाइव और एक दो तीन चार पाँच, पाँच छः के तीस में से माइनस पाँच और फिर चौके बीस माइनस चार सोलह, दैट्स इट, नाइन्टी सिक्स हो गया। विद इन सेकेंड आप पाँच सेकंड के अंदर इस क्वेश्चन को इजीली कर सकते थे। देखने में देख रहे हो कितना पहाड़ की तरह लग रहा है, उड़ा दिया ना हम लोगों ने इस क्वेश्चन को, इसलिए वैसे ही करेंगे। आपको मैं प्रैक्टिस के क्वेश्चन भी दे दूंगा, आप इजीली उसको करोगे, बहुत ही मजा आएगा आपको ये वाला। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। देख लो यार क्वेश्चन, डरने का नहीं। हाँ क्वेश्चन आपको लग रहा होगा कि यार कैसे कैसे सांप सीढ़ी बना रखा है बंदे को, देखो तो यार क्वेश्चन में यहाँ पे एक ऐसा figure है और एक यहाँ पे है, मतलब ये दोनों तो पेयर में आ गए, लेकिन इस बच्चे को अकेला छोड़ दिया दोनों को ज्वाइंट करने के लिए। कोई इशू नहीं है, देखते हैं। हाँ बहुत मजा आएगा इस क्वेश्चन को करने में। ऑप्शंस भी आपको दिए हुए हैं thirty one, thirty three, thirty seven, thirty five, देखते हैं क्या होता है। देखो सबसे पहली चीज़ क्या करनी है यहाँ पे हमें, तो सबसे पहले जो आपका डिजाइन बना हुआ है ना, मतलब तड़कता भड़कता जो है उसको कर लेंगे। तो देखो इसका हमें पता है सिक्स हो जाएगा, पता है ना। अब इसका एक यहाँ पे भाई आ रखा है सिक्स, लेकिन ये बेचारे को अकेला छोड़ रखा है। इसका कितना आता है, फाइव आता है ना। तो six plus six plus five, twelve plus five seventeen हो गया। चलो इसको हम लोगों ने कायदे में हाथ में ले लिया कायदे से। अब इसको देखते हैं। आप देखो जो भी आपके बॉक्स दिख रहे हैं उसको काउंट कर लो। सेवेंटी तक हमने कर लिया, सेवनटीन के बाद eighteen, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, twenty seven. चलो यहाँ तक तो ट्वेंटी सेवन आ गया। अब इसके बाद और भी बनेंगे यार, देखो मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक ही आंसर, ऑप्शन तो है ही नहीं। तो देखते हैं उसको कैसे हम लोग करते हैं। देखो इसके अलावा देखो एक अच्छे से ये वाला भी तो बन रहा है, बड़ा सा टिक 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 बन गया एक। चलो ये हो गया एक, मतलब आपका सेवन ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी एट हो गया, हो गया ना। फिर देखते हैं टन टाड़ा, ट्वेंटी एट से ही देखो दिक चिक दिक चिक दिक चिक दिक चिक ट्रेन चल रही है अपनी बाइक की। ट्वेंटी नाइन हो गया, हो गया ना। देखो ये एक बड़ा वाला बॉक्स और एक ये बड़ा वाला बॉक्स, देखो फिर एक और बॉक्स देखो यहाँ पे बन रहा है, दिक चिक दिक चिक ये भी तो एक ट्रेन बन रही है, चल रही है अपनी ट्रेन, हो भाई भाई ट्रेन चल रही है, लेकिन पूरे लाइन पे नहीं चल पा रही। चलो कोई इशू नहीं है। ये एक बन गया थर्टी, हो गया ना थर्टी। एक और बॉक्स बन रहा है यहाँ पे देखो, तक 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 तक, बाइक की लाइन जो है वो थोड़ी सी इधर उधर भाग रही है, कोई इशू नहीं यार, देख लेंगे। देखो ये थर्टी और एक ये बड़ा वाला बॉक्स थर्टी वन हो गया।
अब इसके अलावा बताओ मेरे को कुछ बन रहा है क्या इसके अलावा? छोटे वाले भी काउंट कर लिए, बाहर वाला भी काउंट कर लिया, बड़ा वाला भी काउंट कर लिया। टोटल नंबर ऑफ square कितने हुए यहाँ पे? 31। ऑप्शन में देखो 31, ऑप्शन ए है, हो गया ना। बताओ कितना इजी था दोस्तों। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करा करो यार, क्योंकि वो लोग भी थोड़ा सा चांस मिले कि वो लोग भी सीख सके अच्छे से। और ये जो मैंने बताई ना, ये सारे किसी भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। अगर उस एग्जाम में आपका ये टॉपिक पूछा जा रहा है तो, है ना, तो आप इसको अच्छे से देखो और उसके बाद प्रैक्टिस बहुत सारे, मतलब एक दो बार आप प्रैक्टिस करोगे ना, मुझे लगता है कि इसके अलावा ऐसा कोई भी एंगल से क्वेश्चन नहीं होगा जो आपसे छूट जाएगा। और एक से दो बार देखोगे तो आप इसमें स्पीड आ जाएगा आपका और बहुत ही ईजिली आप इसको क्वेश्चन को कर पाओगे। तो जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।